Hello everyone, welcome to all of you, Varun Avastri YouTube channel में आप सभी का स्वागत है So guys, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ RRB NTPC 2019 के बारे में तो अभी तक जो हम लोगों को पता था कि September month में exam हमारा हो जाएगा उमीद हम लोग ये कर रहे थे कि 10 से 15 September तक हमारे admit card आ जाएगे लेकिन अब ये खुलासा हो चुका है, RRB ने ये hint भी दे दिया है, ये notification भी धारी कर दिया है कि अभी फिलाल exam नहीं होंगे, September से exams को postpone कर दिया गया है अब सवाल ये है कि September से exam को कहां पर postpone किया गया है September का मतलब पहली चीज़तों की अब September में exam होना नहीं है अब इसके बाद आपका exam कहां पर होना है, अब ये expected है आपका exam, October last में या फिर दिवाली के जस्ट बाद, मतलब November 1st से लेकर 15 के बीच में ठीक है, so ultimately अगर हम October last माने, तो भी हमारे पास अभी 50 days का टाइम है बच्चों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, इन 50 days में बिना coaching के अब आप कैसे इस exam को निकालोगे अगर आप लोगों ने इस चीज़ को समझ लिया, तो आप 100% guarantee के साथ CBT first बहुत आराम से निकालोगे यह मेरा challenge है, यह मैं बिलकुल आराम से बोल रहा हूँ, 100% guarantee के साथ लेकिन अब आपको करना क्या है, उसको ध्यान से सुनना है आपको इस वीडियो में जो आपका CBT 1 है, मतलब कि जो phase first का आपका exam होगा, RRB, NTBC का, उसका यह closer है आपको 90 minutes का time मिलेगा, और आपके 3 subject उसमें पूछे जाएंगे एक तो आपका general awareness पूछा जाएगा, दूसरा maths पूछा जाएगा, और तीसरा reasoning पूछा जाएगा total question आपके क्या होंगे, 40 question जिये के होंगे, 30 maths के और 30 reasoning के तो total होंगे 100 question, अगर देखा जाए, तो 90 minute आपको मिल रहे है 100 question करने के लिए मतलब पहली चीज़ तो आपको यहाँ पर यह ध्यान रखना है, कि 90 minute 100 question के लिए मिल रहे है आपके पास time बहुत जादा sufficient है, पहली चीज़, ओके bank जैसे exams में, जहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ one hour मिलता है 60 minute pre में, और 100 question देखने को मिलते हैं, तो उस average में अगर बात करें तो बहुत अच्छा time आपको मिल रहा है, आराम से आप question paper कर सकते हो दूसरी बात, अब यहाँ पर अगर हम reasoning की बात सबसे पहले करें तो reasoning कोई भी ऐसा candidate नहीं होगा, जिसको नहीं आती हो, reasoning सबको आती होगी बहुत आराम से, लेकिन reasoning में आप लोगों के साथ भी ऐसा हो सकता है कि reasoning में आपको 2-4 topics ना आते हो, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता है कि reasoning आपको पूरी ना आती हो, reasoning जो भी आपके 2-4 topics आपको नहीं आ रहे हैं आप क्या करो, उसको एक जगे reasoning लिखो, और आपके 1, 2, 3, 4, जितनी भी topics हैं उनको आप note कर लो, मैं माल लेता हूँ, reasoning में आपको maximum 5 topics clear नहीं होंगे हर एक topic को एक दिन, एक एक घंटे बैट के cover कर लो, अगले 5 दिन में आपका reasoning का पूरा matter close हो जाएगा reasoning की यहाँ पर आपकी पूरी tension खतम, believe me reasoning में यहाँ पर हर कोई score करेगा 30 में से 25-25 question करके आएंगे सभी लोग, और आप भी करके आओगे बहुत आराम से अब बात आती है mathematics में, math में भी मैं आपकी यहाँ पर बात करना चाता हूँ कि math में अभी तक अगर आपने preparation नहीं करी हुई है, जिन लोगों की preparation है उनके लिए तो कोई बाती नहीं है वो तो बिल्कुल तैयार है, लेकिन अगर अभी तक आपकी preparation नहीं है, तो यहाँ पर arithmetic पर आपको जोड देना है 50 days में daily आपको क्या करना है, 3 hours अपने math के divide कर देना है, 3 घंटे आपको math लगानी है, self study करनी है, इतना आप जान लो, ठीक है आप कहीं पर भी पढ़ ले हो, या आप नहीं भी पढ़ ले हो, तो आप book उठाओ, formulas देखो, और simply उसको apply करना, start करो बच्चों यहाँ पर एक गलती मत करना, last moment पर यह मत सोचना कि हम formula है, पहले learn करें, बाद में हम question करें क्योंकि time बिल्कुल last बचा हुआ है, आखरी के करीब 50 से 60 दिन बचे हुए है, हम 50 ही मान के चल रहे हैं, तो अब क्या करो, सामने सामने आप रख लो book और वहाँ पर से formulas देखो, और question paper से देखके, अपने questions आप करना यहाँ पर start करो, question जब आप start करोगे, तो जहाँ पर करते हो, question, मतलब 4 दिन तक आप formulae रटते हो बैठ कर, उसके बाद आप question करना है, start करते हो, यह better way नहीं है, आपको क्या करना है इस time पर, सीधे-सीधे, solution बराबर में रखना है, पहले solution नहीं देखना है, question आपको करने है, जहाँ फसते हो, वहाँ पर से solution देख लेना है, यहा सारी चीज़ें, आप अपनी simple simple सी चीज़ें, जो की जादा-जादा marks आपको देखर जाती है, यह पूरे आप यहाँ पर cover कर लो math में, math में आप यह सोचो, कि math में जो आपके topics हैं, यह आपके 15 chapters से जादा नहीं है, 15 chapters में अगर एक-एक chapter आप daily लेकर बैठ रहे हो, तो हर 3 गंटे में आप एक chapter आराम से खतम कर लोगे, तो 15 दिन में जब आपके पूरी math के topic खतम हो जाएंगे अगले, तो उसके बाद भी आपके पास 35 दिन बचेंगे 50 दिनों में, इन 35 दिनों में फिर से आपको क्या करना है, math को revision करना है, दूसरे तरीके के सवाल उसी topic से उठा क start करने है, लेकिन हाँ, ये चीज नहीं करनी है कि एक बार आपने percentage उठाया, आज आपने percentage पूरा कर लिया, 10 question लगाए, उसके बाद आपने क्या किया, कल फिर से 20 question उठा लिया, फिर day after tomorrow आपने 50 question ले लिये, नहीं, ऐसे आपका keyword time waste होगा, आपको एक बार पूरा syllabus करना ही करन है अगले 15 दिन में, और उसके बाद इस syllabus को आपको revision करना है, ठीक है, तो इसका फायदा आपको exam में ये मिलता है, कि exam में आप जब पूरा question paper go through करते हो, तो आपको एक topic से question नहीं आता है, तो at least आप दूसरे से कर लेते हो, तीसरे से कर लेते हो, ठीक है, अब बात आती है, GA की, बच्चो सारा खेल GA का होगा, मैं अभी से आपको लिख के दे दे रहा हूँ, ये guarantee के साथ मैं बोल रहा हूँ, यही मैंने SSC CGL में भी बोला था, और आप लोगों ने देख भी लिया है, जिन लोगों ने मेरी बात को apply कर लिया था, उन सब का SSC CGL first निकल भी चुका है जिन लोग ने नहीं apply किया था, वो बिचारे यहाँ पर फस गए, अब दूसरी चीज़ यहाँ पर मैं फिर से आपको बोलूँगा, GA में यहाँ पर वेटेज आपको अच्छा कासा science का और current affair का देखने को मिलेगा, साथ ही में Static GK का भी आपको वेटेज देखने को मिलेग अगर Static GK आपको नहीं आती है, तो Static GK के लिए आप मुझा Unacademy पर, Unacademy का Learner Wrap आप डाउनलोड करो, वहाँ पर आप मेरा नाम सर्च करो, वरुन अवस्थी, वहाँ पर आपको मेरा profile मिलेगा, बिलकुल भी आपको pay करने की ज़रूरत नहीं है, free of cost यह course है वहाँ पर, इस वीडियो के link में मैं दे दे रहा हूँ, सारे link, वीडियो के description में मैं आपको सारे links दे दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके आप crash courses पूरे पर सकते हो, तो आपको मेरे profile में जाना है, वहाँ पर do you know नाम का एक course है, वही है पूरा Static GK का course, उस पर मैंने बहुत सारे chapters दे रख है कि definitely यहीं से आपको सारे question मिल जाएंगे, आप SSC का मेरा feedback देख सकते हो मेरी website पर, सारी चीज़े, तो आपको यहाँ पर भी question बहुत आराम से मिल जाएंगे, सिर्फ आपको trust करना है अगले 50 दिन तक मेरे current affair उसके बाद आप देख लोगे उसका result, अब बात आती है science की, त science के लिए आप MCRT उठाइए, physics, chemistry, bio बहुत अच्छे से कर डालिये, यहाँ पर भी bio कुछ जाद ही अच्छे से आपको करने की ज़रूरत होगी, bio से और physics से question बहुत अच्छे पूछता है यहाँ पर, ठीक है, अब एक चीज़ बच्चों यहाँ पर आपको at last बता देना चा बहुत सोस समझ के कदम उठाइएगा, एक भी question जो आपको नहीं आ रहा है, उस question पर आपको guess करने की ज़रूरत नहीं है, तुक्का मत लगाईएगा, मैं फिर से बोल रहा हूँ, SSE में मैंने बोला था कि तुक्का मत लगाईएगा, लेकिन जो लोग लगा क्या है, उनका selection रुग गया है, इस बार मैं फिर से आपको बोल रहा हूँ, तुक्का मत लगाईएगा, please, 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 ठीक है न, जितना आपको आ रहा हो, आप उतना करके आना, believe me आपका selection होगा, बहुत आराम से paper आपका निकल जाएगा, target आपको यह लेकर चलना है, reasoning में आप 25 करके आओगे, maths म आपको 22 से 25 के बीच में करके आने, और GA में target लेकर चलिए, 20 प्लस करके आएगे, ठीक है, और जो मैंने रास्ता आपको बताया है, science, current affair और static GK का, अगर आपने इतना कर लिया, तो believe me, 20 प्लस तो मैंने यहाँ पर लिग दिया है, लेकिन आप 24 प्लस भी करके आ सकते हो, बह बहुत अच्छा यह टाइम है, और यह बहुत अच्छी बात हुई, कि यह postpone हो गया, आप लोगों को एक at last मौका मिला हुए, ठीक है, तो बिलकुल लग जाओ, और कर हर मैदान फते, इस बार मैदान फते होना चाहिए, ठीक है न, इस बार railway पार हो जाना चाहिए, बिलकु कर रहे हैं, तो Unacademy पर 10 सितंबर से पहले मैं GS का एक crash code से start कर रहा हूँ, तो अगर आप इसको join करना चाहते हैं, तो आप Unacademy पर subscription ले सकते हैं, और अगर आप मेरा यह referral code यूज़ करेंगे, वरून777, तो आपको 10% का Unacademy पर discount मिल जाएगा, thank you so much, have a nice day, मिलते हैं next video में कर दो कर दो करिया कर? झाल झाल